हेलो दोस्तों, Excel power query tutorial के इस एपिसोड में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग चूज और Remove column के बारे में जानेंगे Excel Power Query में। Choose column और Remove column के द्वारा हम लोग टेबल में जितना भी कॉलम है उसमें से स्पेसिफिक कॉलम को रख सकते हैं या कुछ कॉलम को हम लोग डिलीट कर सकते हैं। इसको दिखाने के लिए मैंने कुछ सैंपल डेटा लिया है जो आपके इस स्क्रीन पे दिख रहा है। तो मैं इस डेटा को अब Power Query में अपलोड करूंगा। तो इसके लिए मैं जा रहा हूं डेटा टैब में। डेटा टैब में जाने के बाद यहाँ मैं जा रहा हूँ फ्रॉम टेबल रेंज। इस पर क्लिक करने से मेरा क्रिएट टेबल का डायलॉग बॉक्स ओपन हुआ है। इस पर मैं जाकर क्लिक कर रहा हूँ ओके। ओके बटन पे क्लिक करने से Power Query का ये एडिटर ओपन हो रहा है और इसमें डेटा अपलोड हो चुका है। अब इसी में हम लोग देखेंगे ऑप्शन Choose column का और Remove column का। तो सबसे पहले हम लोग Choose column की बात करते हैं। एग्जाम्पल के लिए मेरे पास इतना सारा कॉलम यहाँ पे अवेलेबल है, तो इसमें से मेरे को कुछ स्पेसिफिक कॉलम ही चाहिए। उसके लिए हम जाएंगे होम टैब में। होम टैब में जाने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल रहा है Choose column का, उस पर क्लिक करेंगे तो इसमें पहला जो ऑप्शन आ रहा है आपके पास वो है Choose columns. इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद Choose column का डायलॉग बॉक्स ओपन हुआ है, जहां पे इस डेटा में जितना भी कॉलम है वो यहाँ पे आपको दिख रहा है। इसमें से आपको जो जो कॉलम चाहिए उसको आप रख सकते हैं और जो कॉलम नहीं चाहिए उसको अनचेक कर सकते हैं। तो एग्जाम्पल के लिए मुझे रो आईडी नहीं चाहिए, ऑर्डर आईडी भी नहीं चाहिए, कस्टमर नेम नहीं चाहिए, सिटी भी नहीं चाहिए। तो जो जो मेरे को नहीं चाहिए मैं वहां से इसे अनचेक कर दे रहा हूँ। अनचेक करने का मतलब है कि हमारे डेटा से ये सारे कॉलम यहाँ से रिमूव हो जाएगा और जो बाकी का चेक कॉलम है वो डेटा यहाँ पे रह जाएगा। तो इतना सारा डेटा हमें चाहिए तो मैं इसे इसे चेक करके मैं इसे छोड़ दे रहा हूँ, करके मैं ओके बटन पे क्लिक कर रहा हूँ। तो आप देखेंगे कि बाकी का कॉलम यहाँ से जा चुका है और कुछ स्पेसिफिक कॉलम ही यहाँ पे बच चुका है। तो इस तरह से हम लोग Choose column का यूज कर सकते हैं। अगले ऑप्शन की बात करें Remove column. Remove column में क्या होता है कि अगर हम लोग को कुछ कॉलम को रिमूव करना है तो उसके लिए इस टास्क को परफॉर्म करते हैं। तो इसे करने के लिए पहले हमें जो जो कॉलम को रिमूव करना है उसे हमें सिलेक्ट करना होगा। तो मैं कुछ कॉलम को सिलेक्ट कर रहा हूँ, कंट्रोल के साथ में मैं बटन दबा के मैंने रो आईडी को सिलेक्ट किया, फिर कंट्रोल के साथ में जो जो नहीं चाहिए मैं उसको एक बार सेलेक्ट कर ले रहा हूँ। सेलेक्ट करने के बाद सेलेक्ट कर ले रहा हूँ। सेलेक्ट करने के बाद हम जाएंगे होम टैब में। होम टैब में जाने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन दिख रहा है Remove columns, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे दो ऑप्शन आपके पास दिखेगा। पहला ऑप्शन है Remove columns का और दूसरा है रिमूव अदर कॉलम्स। यानी कि जो मैंने सिलेक्ट किया है उस पर मैं क्लिक करके Remove column करूंगा तो जो जो सिलेक्टेड कॉलम है वो डिलीट होगा। अगर मैं रिमूव अदर करके क्लिक करूं तो जो सिलेक्ट किया है उसके अलावा जो बचा है वो रिमूव होगा। तो मैं कर रहा हूं Remove columns पे क्लिक, तो आप देखेंगे कि जो जो मैंने सिलेक्ट किया था वो रिमूव हो चुका है, बाकी का ये बचा है। सेम Remove column को हम लोग अप्लाई कर सकते हैं दूसरे तरीके से। फिर से मैं इसको सिलेक्ट कर रहा हूं कंट्रोल के साथ में। कंट्रोल के साथ में जो जो हमें कॉलम नहीं चाहिए मैं उसको सिलेक्ट कर लिया। सिलेक्ट करने के बाद मैं राइट क्लिक करूंगा। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके पास आएगा Remove columns का एक ऑप्शन, उस पर क्लिक करेंगे तो ये यहाँ से डेटा जो भी कॉलम था यहाँ से वो रिमूव हो चुका है। इसके अपोजिट में करते हैं रिमूव अदर कॉलम्स। उसके लिए क्या करना होगा, हम जो जो कॉलम को सिलेक्ट करेंगे वो रहेगा, उसके अलावा जो कॉलम है वो रिमूव हो जाएगा। तो जो जो कॉलम हमें चाहिए मैं उसको सिलेक्ट कर ले रहा हूं। तो मुझे चाहिए सिर्फ कैटेगरी, कंट्रोल के साथ मैं कैटेगरी को किया, सेल्स क्वांटिटी, डिस्काउंट और प्रॉफिट, इतना कॉलम हमें चाहिए और बाकी का कॉलम नहीं चाहिए। तो इसे हम लोग दो तरीके से कर सकते हैं। होम टैब में जाने के बाद यहाँ पे Remove column में जो सेकेंड ऑप्शन आ रहा है रिमूव अदर कॉलम, इसके थ्रू कर सकते हैं, या फिर राइट क्लिक करके यहाँ पे जाएंगे और दूसरा ऑप्शन आ रहा है रिमूव अदर कॉलम, उस पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि जो जो मैंने सिलेक्ट किया था वो कॉलम यहाँ पे रह चुका है, अब बाकी का कॉलम यहाँ से डिलीट हो चुका है। तो इस तरीके से आप Choose column और Remove column को यूज कर सकते हैं Power Query में। तो आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।